हेलो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है अपना वो है chromatography के ऊपर है। किसके ऊपर है? chromatography. कि chromatography क्या होती है? chromatography एक टेक्निक होती है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट को। chromatography एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट को। ठीक है, इसे ही हम क्या बोलते हैं, is called chromatography. इसे हम क्या बोलते हैं, is called chromatography technique बोलते हैं। ठीक है, अभी ये आता है chromatography क्या होती है, एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, सेपरेट आउट करते हैं मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट को, हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं, chromatography बोलते हैं। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दे के समझाऊँ, बहुत ही ईजी सा एग्जांपल, जैसे कि फॉर एग्जांपल टी का, चाय को आप छलनी में से छानते हो तो क्या होता है कि वहाँ पे आपका जो लिक्विड है, जो लिक्विड पोर्शन है वो अलग हो जाता है और सॉलिड पोर्शन आपका अलग हो जाता है। तो वो उसको भी आप एक chromatography टेक्निक के जैसे ही समझ सकते हो कि उसमें भी सेम और chromatography में भी कुछ ऐसा ही होता है, पर उसमें हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक का हम यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं टाइप्स ऑफ the chromatography की, अगर मैं बात करूं तो chromatography जो है वो बहुत सारे वेरियस टाइप की chromatography आपको पढ़नी होंगी। जैसे कि सबसे पहला जो सबसे कॉमन है वो आता है आपके पास ion exchange chromatography. Ion exchange chromatography, ion exchange chromatography में क्या होता है, जो आपके पास ion exchange chromatography होती है, ये वो chromatography होती है जिसके अंदर आप आयन को एक्सचेंज करोगे किसी कॉलम के अंदर से, ठीक है, और वहाँ से आप आयन को सेपरेट आउट कर लोगे। ऐसी टेक्निक को हम क्या बोलते हैं, ion exchange chromatography बोलते हैं। आयन में अपने पास क्या होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव टाइप के एनालाइट आयन प्रेजेंट होते हैं। ये वो टेक्निक होती है जिसके अंदर हम सेपरेट करते हैं आयंस के पार्टिकल को। किसको सेपरेट आउट करते हैं, आयंस के पार्टिकल को सेपरेट आउट करेंगे। और ये वो टेक्निक होती है जिसके अंदर आप इलेक्ट्रोस्टैटिक, यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण ये टेक्निक प्रोसीड होगी। ठीक है, अगली टेक्निक आती है आपके पास paper chromatography technique. Paper chromatography technique में क्या होता है, paper chromatography टेक्निक एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें आप कोई भी एक प्रोडक्ट बना लोगे और मतलब सॉरी, paper chromatography एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर आप पेपर का यूज़ करोगे। पेपर आपके पास जनरली क्या होता है कि जैसे कि मान लो आप बटर, जो आपके पास लैब के अंदर होता है ना, बटर पेपर होता है, उसका आप यूज़ करोगे और उसके बीच में एक होल करोगे और होल के अराउंडनेस आप क्या करोगे कि स्पॉटिंग करोगे। जो आप प्रोडक्ट लोगे, जैसे कि सेपरेशन करोगे, अमीनो एसिड ले लो वहाँ पे, methyl red sorry methyl blue, methyl orange का सेपरेशन होता है। ऐसी टेक्निक में हम वहाँ पे क्या करेंगे कि उसके मिक्सचर का यहाँ पे स्पॉटिंग कर देंगे और उसको एक सॉल्वेंट के अंदर रख देंगे और यहाँ पे बीच में क्या लगा देंगे, एक विक का यूज़ करेंगे। विक क्या करेगी, उसको एब्जॉर्ब करेगी, तो ये जो सॉल्यूशन है आपने जो यहाँ पे प्रोडक्ट की जो स्पॉटिंग की है ये क्या करेगा, रन आउट करेगा इसके अराउंड the boundary की तरफ। ऐसे ही पेपर में हमारे पास दो टाइप के होते हैं। एक होता है paper chromatography के अंदर आता है कि आप रेक्टेंगुलर पेपर का भी यूज कर सकते हो, एक रेडियल पेपर का यूज कर सकते हो, ऐसे आता है। एक होता है अपने पास T L C. T L C के अंदर हम क्या बोलते हैं, thin layer, thin layer chromatography होता है। इसके, इसके अंदर अपन क्या लेते हैं कि ग्लास की स्लाइड लेंगे और उस ग्लास की स्लाइड को हम किसी स्टेशनरी फेज बनाने के लिए उसको किसी भी किसी चीज़ से कोटिंग कर देंगे, ठीक है। एक होता है गैस chromatography. एक अपने पास क्या होता है, गैस chromatography होता है। गैस chromatography के अंदर डिफरेंस यही होता है कि इस chromatography के अंदर हम क्या लेंगे, जो अपने पास जो मोबाइल फेज़ होगा ना, वो क्या होगा, जो अपना मोबाइल फेज़ होगा वो लिक्विड होगा, ठीक है। एक होता है पार्शियन, पार्शियन chromatography या जिसको हम बोल देते हैं liquid liquid chromatography. Liquid liquid chromatography एक ऐसी chromatography होती है जिसके अंदर आपका मोबाइल फेज़ लिक्विड होता है और इसको सेपरेट आउट करने के लिए भी आप किसी लिक्विड का यूज़ कर, ऐसी टेक्निक होती है उसको हम बोलते हैं लिक्विड लिक्विड chromatography होता है। अपने पास एक होता है रिवर्स chromatography होता है, रिवर्स chromatography होता है, chromatography होता है। एक होता है H P L C technique जिसको बोलते हैं हाई प्रेफरेंस लिक्विड chromatography होती है। ये सबसे ज़्यादा एक्यूरेट chromatography होती है। आज का जो अपना वीडियो लेक्चर रहने वाला है वो है ion exchange chromatography के ऊपर रहेगा कि ion exchange chromatography क्या होती है, ठीक है। ion exchange chromatography में क्या होता है कि ये एक टाइप की chromatography होती है जिसके अंदर हम सेपरेट करते हैं मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट को। पर ion exchange chromatography के अंदर क्या लिखेंगे, इसके डेफिनेशन में हम लिखेंगे कि ion exchange chromatography एक टाइप की chromatography होती है। इन these chromatography के अंदर हम सेपरेट करते हैं कंपोनेंट। ये किसके ऊपर बेस्ड होती है, ये वो chromatography होती है जिसके अंदर हम सेपरेट करते हैं कंपोनेंट ऑफ the ion को। मतलब ये एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर हम आयंस के, आयंस को सेपरेट आउट करते हैं। किसको सेपरेट आउट करते हैं, आयंस को सेपरेट करते हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं ion exchange chromatography बोलते हैं। इसमें हमारे पास क्या होंगे कि any charge molecule like the protein, इसके अंदर हम किसका यूज करेंगे, any charge protein like the protein होंगे अपने पास, molecule like the protein, nucleic molecules होते हैं, इनको हम प्योरीफाइड करेंगे बाय आईईसी का यूज़ करते हुए, ठीक है। ion exchange chromatography एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके अंदर हम सेपरेट करते हैं आयंस को, जिसके अंदर हम सेपरेट करते हैं आयंस को एंड पोलर मॉलिक्यूल्स को हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। और ये किसके ऊपर बेस्ड होते हैं, based affinity to the ion exchanger के ऊपर Based affinity on the ion exchanger के ऊपर बेस्ड होते हैं। अब हम बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंटेशन की। इंस्ट्रूमेंटेशन में क्या होता है कि अपने पास एक सैंपल होता है और एक सैंपल जो होता है वो कंटेन करता है both types of analyte ion. Analyte ion किसको बोलते हैं? एक एनालाइट आयन होता है, एनालाइट आयन होता है जो कंटेन करता है पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों टाइप्स के आयन को क्या करता है, कंटेन करता है। ठीक है, दोनों टाइप के आयन्स को कंटेन करता है, पॉजिटिव नेगेटिव मीन्स कैटायन और anion, both type analyte ion को वो कंटेन करता है। ठीक है, और वो अपना कैसी फेज़ में होगा, वो अपना मोबाइल फेज़ होगा। मोबाइल उसे बोलते हैं जो मूव करता है, स्टेशनरी उसे बोलते हैं जो एक जैसे एक जगह पे स्टेन होता है, एक जगह पे रुका हुआ होता है। मोबाइल फेज़ को, इन्हीं एनालाइट आयन को हम सेपरेट आउट करने के लिए स्टेशनरी फेज़ लेंगे और वो स्टेशनरी फेज़ होगा, वहाँ पे हम रेजिन के पार्टिकल्स का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? रेजिन के पार्टिकल्स का यूज़ करेंगे। यहाँ पे अपन क्या करेंगे, एक कॉलम लेंगे, सैंपल को इस कॉलम के अंदर पास आउट करेंगे और ये जो कॉलम है अपने पास, इस कॉलम को हम सॉलिड के पार्टिकल से भर देंगे। सॉलिड के पार्टिकल अपने किसके बने होंगे, रेजिन के बने हुए होंगे। रेजिन अपने पास क्या होंगे, सॉलिड एब्जॉर्बेंट के जैसे वर्क करेंगे, मतलब रेजिन के जो पार्टिकल्स होंगे वो सॉलिड एब्जॉर्बेंट होंगे। ठीक है, क्या क्या होंगे, सॉलिड एब्जॉर्बेंट होंगे, जो कि कैटायन एक्सचेंजर रेजिन भी होते हैं और एनायन एक्सचेंजर रेजिन भी होते हैं। ये कैसे वर्क करते हैं इनको हम देखेंगे अभी। तो यहाँ पे ये जो अपने पास कॉलम होता है, इस कॉलम को हम रेजिन के पार्टिकल से फिलअप करेंगे। रेजिन के पार्टिकल्स अपने पास मान लो अगर पॉजिटिव टाइप का रेजिन का पार्टिकल होगा, एक लार्ज साइज़ का रेजिन और उसके साथ अटैच होगा एक स्मॉल साइज़ का रेजिन, जिसको हम बोलेंगे फंक्शनल रेजिन। जब सॉल्वेंट का पार्टिकल, सॉरी, जब अपना जो ये सैंपल का पार्टिकल जैसे ही कॉलम के अंदर एंट्री करेगा, due to force, electrostatic force of attraction के कारण यहाँ पे क्या होगा कि नेगेटिव पार्टिकल्स इस पॉजिटिव की तरफ इंटरेक्ट करेगा, और मान लो यहाँ पे नेगेटिव होंगे सभी में, मान लो यहाँ पे नेगेटिव होंगे तो पॉजिटिव वाले इसकी तरफ इंटरेक्ट करेंगे, तो उस टाइम पे क्या होगा कि ये जो फंक्शनल रेजिन होंगे ना, ये रिमूव हो जाएंगे। ठीक है, ये क्या हो जाएंगे, रिमूव होंगे और आगे अपना डिटेक्टर लगा होगा, फिर कंप्यूटर लगा होगा। इस टेक्निक को करने से पहले हमें उस इक्विलिब्रिएशन करना चाहिए, लोडिंग, वॉशिंग और इल्यूशन करना चाहिए। ठीक है, मतलब एक बार तो हमें इस जब जब भी हम इस टेक्निक को करते हैं या आ, अपने को अगर अपन ion exchange chromatography करते हैं तो उससे पहले अपने को इंस्ट्रूमेंट को अच्छे से देख लेना चाहिए कि वो उसको मतलब उसने किसी ने पहले उसको यूज़ किया हुआ है या नहीं। अगर किया हुआ है तो हमें उसको वॉश करना चाहिए, उसको सुखा के और फिर उस टेक्निक को उसमें प्रोसीड करवाना चाहिए। तो अब हम इसका पूरा इसकी वर्किंग को समझते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। How to work this ion exchange chromatography.
यहाँ पे देखो ये अपने पास ion exchange chromatography का इंस्ट्रूमेंट है। इंस्ट्रूमेंट में ये अपने पास सैंपल है, सैंपल को हम ये अपने पास एक पंप है और इस पंप के ज़रिए हम क्या करेंगे कि अपना ये सैंपल है और ये सैंपल क्या है, अपना मोबाइल फेज़ है, इसको हम रन आउट करवाएंगे इस कॉलम के अंदर। ये अपना कहाँ पे रन आउट करके आएगा, इस कॉलम के अंदर यहाँ पे रन आउट करके आएगा। इस कॉलम के अंदर, कॉलम के अंदर कौन सस्पेंड किए हुए हैं, कॉलम के अंदर हम, कॉलम के अंदर हमने किन को फिलअप कर किया हुआ है, जो अपने पास रेजिन के पार्टिकल्स है ना, उनको हमने यहाँ पे भरा हुआ है, रेजिन के पार्टिकल्स को यहाँ पे भरा हुआ है। तो सॉल्वेंट के पार्टिकल जैसे ही इसके अंदर आते हैं, मान लो एक अपने पास आता है सॉल्व, एक अपने पास पॉजिटिव चार्ज आता है और एक अपने पास ऐसे नेगेटिव का चार्ज आता है, ठीक है, एक ऐसे पॉजिटिव, एक ऐसे नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव आते हैं, ठीक है। और या हम ये भी कह सकते हैं कि सैंपल के अंदर जब पॉजिटिव नेगेटिव दोनों टाइप के चार्ज को जब हम डालते हैं तो वो एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, ज्वाइंट होते हैं। ऐसे उन वो एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, ज्वाइंट होते हैं। क्यों? Due to, due to electrostatic force of attraction के कारण ये सब होता है। ये जैसे ही इसके अंदर आते हैं, इंटर करते हैं पॉजिटिव टाइप के और मतलब जो ये अपना नेगेटिव टाइप का होता है, जैसे ही इसके अंदर इंटर करते हैं तो यहाँ पे क्या होते हैं, जो अपने पास ये फंक्शनल रेजिन होते हैं। मान लो ये अपने पास नेगेटिव टाइप का, नेगेटिव टाइप का क्या है, जो अपने पास ये नेगेटिव टाइप का एनालाइट आयन ने जैसे ही यहाँ पे एंट्री की, जैसे ही इस कॉलम के अंदर एंट्री करता है तो ये क्या करता है, इस पॉजिटिव चार्ज के तरफ अट्रैक्ट होगा तो इस नेगेटिव वाले फंक्शनल रेजिन को बाहर रिमूव कर देगा, ठीक है, क्या करेगा, बाहर रिमूव कर देगा। इसको हम बोलते हैं कैटायन exchange chromatography बोलते हैं और इसको हम साथ ही साथ इसको हम क्या बोलते हैं, एसिडिक एक्सचेंज chromatography भी बोलते हैं। इस chromatography में क्या होते हैं कि अपने जो एनालाइट आयन में अपना क्या होता है कि जो एनायन होता है वो अट्रैक्ट होता है टुवर्ड the positive type के फंक्शनल रेजिन की तरफ अट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो हम इसको क्या बोलेंगे, cation exchanger, cation exchange chromatography, sorry cation exchanger बोलते हैं और एसिडिक एक्सचेंजर भी बोलते हैं। अगला हमारे पास क्या होता है कि सेम ऐसे ही ये आ, मतलब पॉजिटिव टाइप टाइप का जो अपने पास एनालाइट आयन होगा, पॉजिटिव टाइप का जो एनालाइट आयन होगा वो इस नेगेटिव फंक्शनल रेजिन की तरफ इंटरेक्ट करेगा, इसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, तो ये जो अपना पॉजिटिव टाइप का जो ये फंक्शनल रेजिन है ये बाहर हो जाएगा और ये इसके साथ इंटरेक्ट हो जाएगा। ये क्या होगा, इसके साथ इंटरेक्ट होगा, तो इसको हम बोलेंगे एनायन एक्सचेंज क्या बोलेंगे, एनायन exchange chromatography बोलेंगे, एनायन exchange chromatography बोलेंगे। और ये अपने पास क्या होता है, एक बेसिक एक्सचेंजर होता है। क्या होता है, ये अपने पास बेसिक एक्सचेंजर होता है, ठीक है। तो ये हमारे पास पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट था, कैसे ये वर्क करता है। आगे फिर ये डिटेक्टर लगे होते हैं जो डिटेक्ट करेंगे, ये कंप्यूटर होता है, सॉरी ये अपने पास क्या होता है, कंप्यूटर होता है। कंप्यूटर के अंदर ऐसे अपने पास ग्राफ जो है वो रिकॉर्ड होगा, ठीक है। तो ये अपने पास था ion exchange chromatography की पूरी की पूरी टेक्निक थी कि कैसे ये वर्क करता है। यहाँ पे ये सैंपल है, सैंपल मूव करेगा कॉलम के अंदर, कॉलम अपना स्टेशनरी फेज होगा। ये बात इसमें याद रखना, जो अपना सैंपल होगा, सैंपल जो होगा वो मोबाइल फेज होगा, सैंपल जो है वो रन आउट करेगा, मोबाइल फेज होगा। और अपने पास जो कॉलम होगा वो कैसा होगा, वो स्टेशनरी फेज का होगा कि उसके अंदर रेजिन के पार्टिकल हम फिलअप करेंगे, पॉजिटिव टाइप के चार्ज आएँगे, वो पॉजिटिव वाले जैसे ये नेगेटिव वाला है ये पॉजिटिव की तरफ जाएगा, पॉजिटिव वाला नेगेटिव वाले की तरफ जाएगा। तो इनको हम अगर नेगेटिव वाला पॉजिटिव की तरफ जाता है तो उसको हम कैटायन एक्सचेंजर बोलते हैं, पॉजिटिव वाला नेगेटिव की तरफ जाता है तो उसको एनायन एक्सचेंजर बोलते हैं। ऐसे ही अपने पास टाइप्स में आते हैं। एक होता है strong acidic cation exchanger resin होते हैं, weak acidic cation exchange resin होते हैं जिसमें हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड आता है। स्ट्रॉन्ग बेस में स्ट्रॉन्ग एसिडिक के अंदर अपने पास सल्फरिक एसिड आएगा और वीक एसिडिक कैटायन एक्सचेंजर के अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड आएगा। स्ट्रॉन्ग बेस के अंदर क्वाटरनरी अमोनियम साल्ट आएगा, ये फंक्शनल ग्रुप है इनके, क्वाटरनरी अमाइन आएगा। वीक बेस के अंदर वीक एनायन एक्सचेंजर रेजिन के अंदर अपने पास ये आएगा। अब हम बात करते हैं इसके प्रिंसिपल की। तो प्रिंसिपल क्या कहता है, इसका प्रिंसिपल कहता है the charge molecule in the sample के अंदर, जैसा कि मैंने कहा था कि चार्ज मॉलिक्यूल कहाँ है, अपने सैंपल के पास है, उनको हम सेपरेट करेंगे by the electrostatic force of attraction के कारण। जब हम उनको पास करेंगे थ्रू द थ्रू द जब हम उनको पास करेंगे थ्रू कॉलम के अंदर the ionic resin at particular pH and temperature के ऊपर separation occur by the, separation किसके जरिए होगा, separation occur by the reversible exchange होगा आयन का बिटवीन आयन जब प्रेजेंट होता है सॉल्यूशन के अंदर and those present in the ion exchange resin का हम यूज़ करेंगे। ion exchange chromatography के अंदर अगर anion are attached, ion exchange chromatography में क्या होगा कि ये लाइन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या कहता है कि जो अपने पास एनायन होते हैं, एनायन किसकी तरफ जाके अटैच होंगे, anion particles are attached toward the cation, anion वाले जाके कैटायन की तरफ अटैच होंगे, ठीक है। मोबाइल फेज जब रन, जब मोबाइल फेज रन ऑफ करता है ना कॉलम के अंदर, उस टाइम की बात बता रही हूँ मैं, तब वहाँ पे क्या होगा कि एनायन आपका जाके कैटायन की तरफ अटैच होगा। ऐसे ही सेम वे से So the anion or analyte have a tendency होती है कि वो अटैच हो जाता है टुवर्ड the cationic portion की तरफ जाके अटैच हो जाता है। So they elute loss and mobile phase will really faster होगा। मतलब ये टेक्निक क्या कहती है कि अपने पास नेगेटिव चार्ज के एनालाइट आएंगे, ये नेगेटिव चार्ज का एनालाइट आता है, ये आके क्या करेगा कि यहाँ पे पहले ये अपने पास फंक्शनल, ये अपने पास रेजिन का पार्टिकल है, इसके साथ कौन अटैच होता है, इसके पास पहले से एक फंक्शनल रेजिन अटैच होता है। कौन अटैच होता है, फंक्शनल रेजिन अटैच होता है जो कि नेगेटिव टाइप का होता है। तो जैसे ही अपने पास सैंपल का एनालाइट आयन, सैंपल का नेगेटिव, सैंपल का अपने पास नेगेटिव एनायन आयन आके इस पॉजिटिव फंक्शनल पॉजिटिव रेजिन की तरफ आके अटैच होता है, तो ये जो अपने पास नेगेटिव फंक्शनल रेजिन है इसको ये बाहर रिमूव कर देगा। ठीक है, तो नेगेटिव चार्ज का जो एनालाइट आयन होता है वो किसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, आके टुवर्ड the positive surface की तरफ। सेम ऐसे ही अगर अपना कैटाइन एनालाइट आयन आके, मतलब कैटाइन एनालाइट आयन का मतलब होता है कि सैंपल का अपना कैटाइन एनालाइट आयन जैसे ही कॉलम के अंदर एंट्री करेगा तो आ, अपने पास जो एड्सॉर्बेंट का जो सरफेस है उसके ऊपर जो अपने पास नेगेटिव रेजिन का पार्टिकल है उसके ऊपर जाके अटैच होगा और जो फंक्शनल कैटाइन वाले रेजिन के पार्टिकल को ये क्या कर देगा, रिमूव कर देगा, उसको ये बाहर कर देगा। पॉजिटिव चार्ज का एनालाइट आयन रिमूव कर देगा पॉजिटिव चार्ज के फंक्शनल रेजिन को। पॉजिटिव चार्ज एनालाइट कैटाइन जो है वो किसकी तरफ आके अट्रैक्ट होगा, negative negative surface of the resin के रेजिन के नेगेटिव सरफेस के ऊपर आके लगेगा। ये अपना था प्रिंसिपल। अब बात करते हैं इसके application की। तो ion exchange chromatography का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं। इस टेक्निक का use mostly purification of water के लिए किया जाता है, वाटर को प्योरीफाई करने के लिए, ड्रिंकिंग वाटर को प्योरीफाई करने के लिए किया जाता है। It can be used almost any kind of charged molecule including large protein, small nucleotide, nucleic acid and amino acid. ये इस टाइप की जो ion exchange chromatography होती है ना, इस chromatography का यूज़ मोस्टली प्रोटीन को, न्यूक्लिक एसिड के चार्ज पार्टिकल को सेपरेट आउट करने के लिए किया जाता है। ठीक है, प्रो, प्रोटीन प्योरीफिकेशन किया करने के लिए इसका जो यूज होता है protein purification and water, protein को प्योरीफिकेशन करने के लिए, वाटर को एनालाइज करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। इन the water softener के अंदर जो कैटायन एक्सचेंज का यूज किया जाता है to remove the calcium positive and magnesium from the hard water. इस टाइप की टेक्निक का यूज किया जाता है वाटर को सॉफ्ट बनाने के लिए। जो हार्ड वाटर होते हैं ना, जिनके अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम पाए जाते हैं, उनको रिमूव करने के लिए भी इस टेक्निक का यूज किया जाता है। ड्रिंकिंग वाटर को भी, मतलब ड्रिंकिंग वाटर के अंदर भी, आ, मतलब ड्रिंकिंग जो अपना आर ओ सिस्टम होता है उसके अंदर भी सेम यही सिस्टम लगा होता है कि वो इसकी इम्प्योरिटी को एब्जॉर्ब करता है और आपको एक प्योरीफाई वाटर आपको गिवन आउट करता है। तो I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। तो ये हमारा था ion exchange chromatography का प्रोसेस था।